नमस्कार बच्चों, इस वीडियो लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे class 6 के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। और जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे सिक्सटी एमसीक्यूज है फुल सिलेबस के हम लोग यहाँ पर आपके सामने डिस्कस करेंगे। इसमें पूरा पूरा सिलेबस आपका इंक्लूडेड है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये आपके फाइनल रिवीजन के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो पहले क्वेश्चन में कहा गया which of the following can be prepared from wheat. तो वीट का मतलब है आटे, आटे से क्या प्रिपेयर किया जा सकता है? तो इडली नहीं प्रिपेयर करी जा सकती है, बिरयानी चावल से प्रिपेयर करी जाती है, पूड़ी को जो है वो आटे से हम लोग बना सकते हैं। तो इसमें सी ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर सेकंड पे आते हैं। सेकंड क्वेश्चन में कहा गया the method of separation used to separate stones from rice. तो देखिए चावल में अगर छोटे छोटे से कंकड़ होते हैं, अक्सर ये चीज़ आप लोग ने देखा होगा कि गेहूं जो का चावल होता है उसको पहले क्या किया जाता है, उसको साफ किया जाता है, मतलब उसको पहले उसमें से जितने भी कंकड़ होते हैं उसको बीने जाते हैं, ठीक है। तो बीनने के लिए क्या यूज़ करते हैं? तो हैंड पिकिंग बिल्कुल सिंपल सा काम है, सभी लोग कर सकते हैं, आसानी से हाथ से हम लोग उसको निकाल देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा गया which of the following is used for making vermi compost. अब देखिए वर्मी कंपोस्ट की जब भी बात है तो कंपोस्ट बनता है, लेकिन कंपोस्ट किसकी मदद से बनता है? तो वर्मी। अब वर्मी का मतलब होता है अर्थवॉर्म। क्या होता है? अर्थवॉर्म। तो अर्थवॉर्म की प्रेजेंस में जब कंपोस्ट बनाया जाता है तो उसको कहते हैं वर्मी कंपोस्ट। अब क्योंकि यहाँ पर हाउस फ्लाइज गलत है, कॉकरोचेस भी गलत है, बटरफ्लाई भी गलत है, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Red worm. तो अर्थवॉर्म्स को ही रेड वॉर्म कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ पे आते हैं, कंपोजिशन ऑफ मिल्क है। सब मिल्क में क्या क्या होता है? तो मिल्क में पहला ऑप्शन दिया गया है फैट, बिल्कुल फैट होता है, लैक्टोज भी होता है। लैक्टोज क्या है? लैक्टोज एक तरीके का कार्बोहाइड्रेट है, और लैक्ट जहां पर आपको वर्ड लैक्ट दिखाई पड़े तो समझ जाएगा it is related to milk, ठीक है। इसके बाद प्रोटीन भी होता है, मिनरल्स भी होते हैं, तो यहाँ पर ए ऑप्शन ही बिल्कुल सही है। विटामिन्स नहीं होते हैं, ठीक है। यहाँ पर फैट, प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट केवल दिया है तो लैक्टोज भी होता है, सेल्यूलोज नहीं होता है, तो यहाँ पर जो मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर है वो आपका ए ऑप्शन होगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ पे आते हैं, which of the following are good sources of animal proteins. अब देखिए एनिमल प्रोटीन की बात करी गई, एनिमल प्रोटीन का अच्छा एग्जांपल क्या है? तो आलमंड जो है, काजू, बादाम है, ये प्लांट प्रोटीन है, सोयाबीन भी प्लांट प्रोटीन है, चीज जो है, चीज को हम लोग एनिमल प्रोटीन में लेके आएंगे, ठीक है। नेक्स्ट में आते हैं, सिक्स क्वेश्चन में कहा गया the liquid waste generated due to domestic activities is known as. तो देखिए जो लिक्विड लिक्विड वेस्ट जो जनरेट होता है, जो हम लोग डोमेस्टिक एक्टिविटीज घरों में करते हैं, उससे जो लिक्विड वेस्ट जनरेट होगा उसको क्या कहा जाएगा? तो उसको सीवेज कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर सेवेंथ है। क्वेश्चन सेवन में कहा गया था component of solution of sugar in water can be separated by, ठीक है। तो जो भी कंपोनेंट्स होते हैं शुगर और वाटर के सोल्यूशन, मतलब शुगर और वाटर का जो सोल्यूशन है उसके अंदर दो कंपोनेंट होंगे, शुगर होगा वाटर होगा, तो इसको सेपरेट करने के लिए जो मेथड यूज करेंगे वो मेथड कौन सा होगा ये आपको यहाँ पर बताना है। तो मेनली यहाँ पर डिस्टिलेशन हम लोग इसको यूज कर सकते हैं। सॉल्ट अगर होता तो सॉल्ट के केस में इवापोरेशन भी कर सकते थे, लेकिन शुगर का जो सोल्यूशन है उसमें से शुगर को और वाटर को सेपरेट करने के लिए मेनली डिस्टिलेशन किया जाएगा, क्योंकि यहाँ पर दो आपको लिक्विड्स देखने को मिलेंगे, एक शुगर सोल्यूशन एक वाटर है, ठीक है। और मेनली इसको अगर देखा जाए तो इसको इवापोरेशन से भी सेपरेट किया जा सकता है।
ठीक है, इवापोरेशन से भी सेपरेट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए आपसे कहा जाए कि शुगर अलग है और वाटर अलग है, दोनों को अगर सेपरेट करना है, ठीक है, आपके पास एक सोल्यूशन है जिसमें शुगर और वाटर मिक्स था, हम क्या चाहते हैं कि वाटर अलग हो जाए, शुगर अलग हो जाए, तो इसको आप हीट कर दीजिए सोल्यूशन को। जब आप हीट करेंगे तो क्या होगा, वाटर उड़ जाएगा, नीचे क्या बचा रहेगा, शुगर बचा रह जाएगा। तो ऐसे भी सेपरेट कर सकते हैं इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर एट में कहा गया which of the following gets reddish brown colour in on exposure to air. अब देखिए किसका जो कलर है वो रेडिश ब्राउन हो जाता है, ये आपको बताना है, ठीक है। मतलब रेड कलर का इनमें से क्या हो जाएगा जब हम लोग क्या करते हैं उसको एयर में एक्सपोज करते हैं। एयर का मतलब मेनली होता है ऑक्सीजन, मतलब जब ऑक्सीजन से रिएक्शन होगी तो किसका कलर रेड हो जाएगा, ये आपसे पूछा गया है। तो गोल्ड की रिएक्शन ऑक्सीजन से होती नहीं, सिल्वर की रिएक्शन ऑक्सीजन से नहीं होती है, आयरन जो है, ठीक है, ये ओ टू से रिएक्ट करता है और बना देता है आयरन ऑक्साइड। क्या बनाता है, आयरन ऑक्साइड बनाता है, और इसी का कलर क्या होता है, रेड होता है, रेडिश ब्राउन होता है। तो यहाँ पर सी ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ में आते हैं, deficiency of vitamin A causes. Vitamin A क्या कॉज करता है, तो नाइट ब्लाइंडनेस कॉज करता है। Vitamin B beri beri cause करता है, विटामिन सी स्कर्वी कॉज करता है, और डी जो है वो रिकेट्स कॉज करता है। सारी बातें आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Next question question number tenth है। टेंथ क्वेश्चन में कहा गया which gas is responsible for fizz in soft drinks. आप लोग ने देखा होगा जो कोल्ड ड्रिंक होती है जब उसको थोड़ा सा हिलाया जाए और फिर उसको खोला जाता है तो देखा होगा बहुत तेजी से झाग निकलता है। तो जो फिज है, जो झाग निकल रहा है वो किसकी प्रेजेंस से निकल रहा है, तो कार्बन डाइऑक्साइड की प्रेजेंस से वो निकलता है। नेक्स्ट पे आते हैं, इलेवेंथ क्वेश्चन में कहा गया कॉटन को ग्रो करने के लिए सबसे अच्छी सॉइल कौन सी होती है, तो ब्लैक सॉइल होती है, और इसको एक और नाम से जाना जाता है क्या, रीगर सॉइल भी इसको कहते हैं, याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ में कहा गया which of the following are ball and socket joint. अब आपको बताना है इनमें से बॉल और सॉकेट जॉइंट किसमें किसमें होगा, ठीक है। तो पहला ऑप्शन दिया है एल्बो, तो एल्बो में बॉल और सॉकेट जॉइंट नहीं होगा, शोल्डर जॉइंट में होता है, नी जॉइंट में नहीं होगा, हिप जॉइंट में भी होगा। तो यहाँ पर बी और डी जो है that will be the correct answer. कौन कौन सा इसमें सही हो जाएगा, बी और डी इसमें सही हो जाएगा। नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन में कहा गया anything that can has a mass and occupies space. तो देखिए किसी कोई भी ऐसी चीज जिसके पास मास होता है और वो ऑक्यूपाई स्पेस को ऑक्यूपाई करता है तो उसको क्या कहते हैं, मैटर कहते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। मैटर मेनली तीन टाइप के होते हैं, सॉलिड होता है, ठीक है, लिक्विड होता है, और तीसरा जो मैटर होता है उसको कहते हैं गैस। तो सॉलिड, लिक्विड, गैस, ये तीन तरीके के मैटर होते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में कहा गया which component of air are harmful to living organism. अब कौन सा हार्मफुल है, तो नाइट्रोजन और ऑक्सीजन हार्मफुल नहीं है, डस्ट और स्मोक जो है ये हार्मफुल है, तो यहाँ पर बी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं, नेक्टर्स are found in. अब नेक्टर्स कहाँ पाए जाते हैं, तो नेक्टर जो है मतलब एक तरीके से पराग है, कहाँ पाया जाता है, तो फ्लावर्स में पाया जाता है। नेक्स्ट पे आते हैं question number sixteen, the joint in cranium. अब क्रेनियम जो है उसमें जो जॉइंट होता है वो कैसा जॉइंट होता है आपको यहाँ पर बताना है। तो क्रेनियम हम लोग की खोपड़ी है, इसमें जो जॉइंट है उसको कहते हैं फिक्स्ड जॉइंट, तो यहाँ पर सी ऑप्शन सही हो जाएगा। सेवनटीन क्वेश्चन में कहा गया which part of sweet potato plant is eaten as food. तो स्वीट पोटैटो मतलब शकरकंद होती है, इसका कौन सा ऐसा पार्ट होता है प्लांट का जिसको हम लोग ईट खाते हैं, तो वो होता है रूट। और कैसी रूट्स होती हैं, तो ट्यूबर्स, ट्यूबरस रूट्स होती हैं, याद रखिएगा ट्यूबरस रूट्स होती हैं। ठीक है, क्वेश्चन पूछा जाता है कैसी रूट्स हैं, तो ट्यूबरस रूट्स हैं। नेक्स्ट पे आते हैं एटीन क्वेश्चन में कहा गया which of the following is good for making composting. अब कंपोस्ट बनाने के लिए सबसे अच्छा इसमें क्या है, तो कंपोस्ट किससे बनता है, तो बायोडिग्रेडेबल जो सब्सटेंस होते हैं, कैसे सब्सटेंस, बायोडिग्रेडेबल सब्सटेंस जो होते हैं। ठीक है, अब जैसे इसमें क्या हो जाएगा, प्लास्टिक वाली चीज बिल्कुल भी नहीं, ठीक है, vegetable, fruit peels, tea leaves और एगशेल्स, तो इसमें सारे के सारे बायोडिग्रेडेबल हैं, तो इसमें बी ऑप्शन सही हो जाएगा, इससे हम लोग कंपोस्ट बना सकते हैं। नाइनटीन में कहा गया the colour of dustbin in which biodegradable garbage is collected. तो जिस डस्टबिन में बायोडिग्रेडेबल गार्बेज को कलेक्ट किया जाता है उस डस्टबिन का कलर कैसा होगा, तो वो कलर होगा ग्रीन। ठीक है, कैसा कलर होगा, ग्रीन कलर होगा। सी ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में कहा गया the magnets which lose their property of magnetism after a short period of time. तो देखिए जिसमें मैग्नेटिज्म की प्रॉपर्टी कुछ ही समय बाद खत्म हो जाती है तो ऐसे मैग्नेट को कहते हैं टेम्परेरी मैग्नेट, और जिसमें खत्म नहीं होती है बहुत लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम के लिए उसको कहते हैं परमानेंट मैग्नेट। नेक्स्ट पे आते हैं कंपोजिशन ऑफ फैट्स। अब फैट्स में क्या क्या होता है, ठीक है, वो आपसे यहाँ पर पूछा गया कि फैट्स में क्या क्या होता है। तो फैट्स में अगर आप देखेंगे तो सी एच ओ मतलब कार्बन होता है, हाइड्रोजन होता है और ऑक्सीजन। ठीक है, शॉर्ट फॉर्म है C H O, carbon, hydrogen और ऑक्सीजन होती है। ठीक है, ग्लूकोज में भी यही सेम चीज होती है। नेक्स्ट पे आते हैं बर्निंग ऑफ पेपर। अब पेपर की जो बर्निंग होती है वो कैसा चेंज है, केमिकल चेंज है। लेकिन मान लीजिए आपसे कहा था कटिंग ऑफ पेपर, ठीक है, कटिंग ऑफ पेपर पूछा था कि ये कैसा चेंज है, तो इसमें कोई नया सब्सटेंस नहीं फॉर्म होता है, तो ये फिजिकल चेंज होता है। ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थर्ड में देखिए क्या कहा गया था, process of separating grains from stalks is called. तो देखिए ग्रेन्स जो होती हैं जब उसको चैफ से या स्टॉक से जब उसको सेपरेट किया जाता है तो उस प्रोसेस को क्या कहा जाता है, तो उस प्रोसेस को कहते हैं थ्रेशिंग। ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर्थ में कहा गया which of the following is a root of the plant. अब देखिए इनमें से रूट क्या है ये पूछा गया इनमें, तो ब्रिंजल, तो ब्रिंजल फ्रूट होता है, कैरेट जो है यही आपका क्या है, रूट है। ठीक है, पोटैटो भी अगर आप देखेंगे तो मॉडिफाइड स्टेम, मॉडिफ मतलब एक तरीके से इसको रूट तो नहीं कह सकते, इसको मॉडिफाइड स्टेम के रूप में हम लोग देखेंगे। ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव में कहा गया which of the following are energy giving foods. अब कौन कौन ऐसे हैं जो एनर्जी देते हैं, तो फैट भी एनर्जी देता है और कार्बोहाइड्रेट्स भी एनर्जी देते हैं, तो यहाँ पर both A and B will be the correct answer. Next पे आते हैं next question, which of the following is correct set of part of pistil. अब देखिए पिस्टल का इनमें क्या क्या पार्ट होता है ये आपको यहाँ पर बताना है। ठीक है, और भी करेक्ट सेट बताने हैं, मतलब जिसमें जो पिस्टल में जो जो चीजें होती हैं वो आपको बताना है क्या क्या चीजें हैं पिस्टल के अंदर। तो पिस्टल में ओवरी होता है, स्टाइल होता है और स्टिग्मा होता है। तो इन चीज तीन चीजें होती हैं, ओवरी, स्टाइल और स्टिग्मा, याद रखिएगा इसको। ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं ट्वेंटी सेवेंथ क्वेश्चन में कहा गया the direction of electric current. अब जो करंट का डायरेक्शन होता है किसी भी वायर में, कंडक्टिंग वायर में, वो हमेशा पॉजिटिव से निगेटिव की ओर होगा। और आपने सेल देखा होगा तो सेल में याद रखिएगा सेल का कुछ डायग्राम इस तरीके का होता है, जो बड़ी डंडी होती है वो पॉजिटिव होती है और जो छोटी डंडी होती है वो निगेटिव होती है। और पॉजिटिव से निकलेगा और किधर की ओर जाता है, निगेटिव की ओर ये जाता है, मतलब ऐसे जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट में देखिए क्या कहा गया क्वेश्चन में, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, which of the following food items is rich in iron. अब आयरन सबसे ज्यादा किसमें होता है, तो स्पिनच मतलब पालक में भी होगा, मछली में भी होता है, मिल्क में भी होता है। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो ट्वेंटी एट्थ क्वेश्चन में तीनों के तीनों ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सही है, तो इसमें डी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। हालांकि मिल्क में अगर आयरन का कंटेंट देखेंगे तो ना, मा, ना मात्र के बराबर होता है, लेकिन यहाँ पर स्पिनच और फिश जो है उसमें सबसे ज्यादा आयरन होता है, ठीक है। हालांकि मिल्क में भी होता है, मिल्क में विटामिन सी जो है वो बिल्कुल कम होता है, लेकिन आयरन होता है। तो यहाँ पर तीनों ही हम लोग सही मान के चलेंगे, तो इसलिए all of these will be the correct answer. Question number twenty nine पे आते हैं, which of the following type of plant has thick hard and woody stem. अब देखिए मोटी स्टेम होती है, कठोर होती है, हार्ड होती है और वुडी होती है, मतलब उसमें वुड बहुत ज्यादा होता है। तो ऐसे कौन से प्लांट्स होते हैं, तो इनको कहा जाएगा ट्रीज। नेक्स्ट पे आते हैं, थर्टीएथ में कहा गया which of the following changes can be reversed. अब इसमें रिवर्सिबल क्या है, तो काउ डंग से बायोगैस बनानी है तो बायोगैस से क्या काउ डंग बन सकता है, तो गलत है। फ्ला जो कली है, कली से फूल तो बन जाता है, लेकिन क्या फूल से कली बन जाएगी, तो ये भी गलत है। अब अगर गीले कपड़े हैं उनको सुखा सकते हैं तो क्या सूखे कपड़े को गीला भी कर सकते हैं, तो बिल्कुल सही है। तो ये रिवर्सिबल है, बाकी सबके सब इरिवर्सिबल है। नेक्स्ट पे आते हैं, थर्टी फर्स्ट क्वेश्चन में कहा गया था word magnet is derive from old French word. याद रखिएगा फ्रेंच वर्ड, क्योंकि यहाँ पर आपको जो चारों ऑप्शन दिए गए हैं ये कोई ना कोई वर्ड हैं और कहीं ना कहीं अलग अलग मतलब ये कह सकते हैं अलग अलग लैंग्वेजेस से आए हैं, लेकिन फ्रेंच से जो वर्ड आया है, जो जो मैग्नेट कहलाता है वो क्या है, वो मैग्नेट है, M A G N E T E है, ठीक है, फ्रेंच वर्ड है, याद रखिएगा। The process by which plant lose water is, अब देखिए प्लांट में आपको पता होगा जो लीव्स होती हैं उनमें से वाटर धीरे धीरे करके रिस रिस के बाहर निकलता है, छोटे छोटे से पोर्स होते हैं जिनको स्टोमेटा कहते हैं। तो जिस प्रोसेस से वो बाहर निकलता है वाटर, उस प्रोसेस को क्या कहते हैं, उस प्रोसेस को कहते हैं ट्रांसपीरेशन, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं, थर्टी थ्री में कहा गया which of the following has fibrous roots. अब देखिए फाइब्रस रूट्स किसमें होती है, तो आपने देखा होगा रूट्स जो है वो बहुत इस तरीके से जब आपको देखने को मिलेगी अलग अलग, तो ऐसे रूट्स को क्या कहते हैं, फाइब्रस रूट्स कहते हैं, ठीक है। बहुत सारे फाइबर्स निकले होते हैं। ये मेनली अगर आप देखेंगे ग्रासेस में आपको देखने को मिलेगा, और ग्रासेस के अलावा क्योंकि ऑप्शन में ग्रास तो दिया नहीं तो पीस में नहीं होता है, रेडिश में भी नहीं होता है, वीट में होता है, गेहूं में यही आपको देखने को मिलती है। नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर्थ में कहा गया which which modified part of plant sweet potato is. अब देखिए वही सेम चीज पूछी गई, स्वीट पोटैटो है जो है वो क्या है, तो अभी हम लोग ने देखा था स्वीट पोटैटो क्या होता है, तो एक रूट होता है। नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी फिफ्थ में कहा गया the composition of nitrogen gas. तो एटमॉस्फेयर में नाइट्रोजन गैस कितनी है, तो अठहत्तर परसेंट है, इक्कीस परसेंट क्या है, ऑक्सीजन है, और उसके बाद क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड है। नेक्स्ट पे आते हैं, थर्टी सिक्स क्वेश्चन में कहा गया which of the following is non magnetic material. अब इनमें नॉन मैग्नेटिक क्या होगा, तो आयरन मैग्नेटिक है, कोबाल्ट भी मैग्नेटिक है, निकल भी मैग्नेटिक है, ग्लास जो है ये नॉन मैग्नेटिक है। सनलाइट, वाटर एंड एयर। अब देखिए सनलाइट मतलब सूरज की किरणें हो गई, वाटर हो गया, पानी हो गया, एयर हो गया, ये सब एबायोटिक कंपोनेंट्स हैं। एबायोटिक मतलब नॉन लिविंग कंपोनेंट्स है इकोसिस्टम के, ठीक है। लिविंग कंपोनेंट्स में क्या आ जाएगा, प्लांट्स आ जाएंगे, एनिमल्स आ जाएंगे, तो एबायोटिक कंपोनेंट्स हो जाएंगे।
नेक्स्ट पे आते हैं filament of torch bulb is. अब देखिए जो फिलामेंट होता है टॉर्च बल्ब का, आप लोग ने बल्ब देखा होगा, जैसे इस तरीके का एक बल्ब है, ठीक है, इसमें आप देखेंगे तो इस तरीके का एक फिलामेंट लगा होता है। ये जो है इसी को क्या कहते हैं, फिलामेंट कहते हैं। ये फिलामेंट किसका बना होता है, तो इसका मेटल याद रखिएगा टंगस्टन मेटल का बना होता है। किसका, टंगस्टन मेटल का बना होता है, ठीक है। और ये जो वायर होता है कैसा होता है, बहुत ही पतला वायर होता है, तो बहुत ही थिन वायर होता है, याद रखिएगा। तो यही पूछा गया, मेटल केस गलत है, metal tip at the centre of base ये भी गलत है, या थिन वायर ये इसमें सही हो जाएगा, इसमें डी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट पे आते हैं, next question, question number thirty ninth है, a bulb whose filament is broken. अब देखिए अगर ये फिलामेंट जो है अगर ये टूट गया, अगर यही बल्ब था इसका फिलामेंट मान लीजिए यहाँ ब्रेक हो गया, तो ये बल्ब नहीं जलेगा, तो ऐसे बल्ब को क्या कहेंगे, फ्यूज्ड बल्ब कहेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर ए ऑप्शन सही है। नेक्स्ट पे आते हैं, फोर्टीएथ में कहा गया spinning can be done manually by. अब देखिए मैनुअली जो स्पिनिंग करनी होती है किससे हो जाएगी, चरखे से हो जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं, the place where cartilage is present in our body. तो हम लोग की बॉडी में जो कार्टिलेज है जहां पर प्रेजेंट होता है तो वो क्या है, तो हम लोग की ईयर में जो ईयर का बाहरी पोर्शन होता है जिसको पिना कहते हैं, यहाँ पर आउटर ईयर, जो आउटर ईयर होता है, जो पिना होता है, उसमें मेनली अगर देखा है किससे बना होता है, कार्टिलेज से बना है। नोज जो है वो भी एक तरीके का कार्टिलेजेस बनता है, और कहीं ना कहीं जो डिस्क होती है वर्टिब्रे के बीच में जो डिस्क होती है वो भी कार्टिलेज से बनती है। तो इसमें तीनों तीनों ऑप्शन सही है, तो इसमें डी ऑप्शन सही हो जाएगा। फोर्टी सेकंड में कहा गया what do you we use to measure curve length. अब देखिए कर्व लेंथ मतलब इस तरीके की अगर लेंथ है, इसको मेजर करने के लिए क्या यूज किया जाएगा, तो थ्रेड यूज किया जाता है, ठीक है। फोर्टी थ्री में आते हैं, the place where underground water comes out on the surface of earth on its own. तो देखिए ऐसी प्लेस, जैसे मान लीजिए प्लेस है, यहाँ से पानी अपने आप से मान लीजिए निकलने लग गया शावर्स के फॉर्म में, स्प्रिंग के फॉर्म में, तो उसको क्या कहेंगे, स्प्रिंग कहेंगे, ठीक है, अपने आप से निकलने लग जाता है। नेक्स्ट, अब यही पानी जब गर्म होकर निकलता है बहुत ज्यादा तो इसको गीजर्स कह देते हैं। क्या कह देते हैं, लिख देते हैं इसको, क्या कहते हैं, जब ये पानी बहुत गर्म होकर भाप के फॉर्म में निकलता है तो इसको गीजर्स कह देते हैं, ठीक है, वैसे इसको स्प्रिंग कहते हैं। Which of the following type of motion is not exhibited by earth moving around the sun. तो देखिए जो सन है, सन के अराउंड आपको पता होगा अर्थ जो है कुछ इस तरीके से मूव करता है, एलिप्टिकल पाथ होता है इस तरीके का। तो सर्कुलर मोशन रोटेशनल दिया है, रेक्टिलीनियर, रेक्टिलीनियर नहीं करेगा, सर्कुलर तो अप्रोक्सीमेटली कर ही रहा है, रोटेशनल अपने एक्सिस पे जो अर्थ है वो रोटेट भी करता है, ऐसे ऐसे गोल गोल घूमता भी है, पीरियोडिक मोशन भी कर रहा है, तो इसमें क्या नहीं करेगा, रेक्टिलीनियर। रेक्टिलीनियर का मतलब होता है स्ट्रेट लाइन मोशन, ठीक है, स्ट्रेट लाइन में मोशन नहीं करेगा, याद रखिएगा, ठीक है। फोर्टी फिफ्थ पे आते हैं, फोर्टी फिफ्थ क्वेश्चन में देखिए क्या कहा गया, the object which allow light to pass through them. तो देखिए जिसमें से लाइट पास जाती है, जैसे मान लीजिए ये आपकी एक पॉलिथिन है, ठीक है, जिसको सेलोफिन कहते हैं, तो इसमें अगर आप लाइट भेजते हैं तो लाइट उस पार निकल जाती है, तो ऐसे ऑब्जेक्ट को क्या कहते हैं, ट्रांसपेरेंट ऑब्जेक्ट कहते हैं, ठीक है। जिसमें से लाइट पास नहीं हो पाती है तो उसको ओपेक कहते हैं, जिसमें थोड़ी बहुत लाइट पास होती है तो उसको ट्रांसलूसेंट कहते हैं।
फोर्टी सिक्स में कहा गया which of the following type of motion are possessed by football rolling on a ground. जैसे मान लीजिए ग्राउंड है इस तरीके का, एक फुटबॉल है, तो फुटबॉल जब घूमती है तो घूमते घूमते वो आगे भी आती है, मतलब अपनी पोजीशन पे वो रोटेशन भी कर रही है, रेक्टिलीनियर भी कर रही है, सर्कुलर अगर देखा जाए सर्कुलर, क्या सर्कुलर मोशन कर रही है, तो सर्कुलर मोशन अगर देखेंगे, ठीक है, पूछा गया क्या कर रही है, तो A B D circular motion अगर देखा जाए तो अपने पोजीशन पे ऐसे ऐसे घूम रही है, तो सर्कुलर हालांकि कह सकते हैं, लेकिन पीरियोडिक नहीं कर रही है, तो इसमें कौन सा सही हो जाएगा, तो ए बी डी इसमें जो है वो सही है, तो इसमें डी ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, तीनों तरीके के मोशन कर रही है तो इसमें डी ऑप्शन सही है। ठीक है, हालांकि अगर देखा जाए तो इस बॉडी को सर्कुलर मोशन में ना ही रखें ज्यादा अच्छा है, क्योंकि सर्कुलर मोशन तब होता जब बॉडी ऐसे गोल गोल चक्कर में लगा रही होती, तो हम लोग बेटर ये रहेगा ए और बी ऑप्शन इसको सही मान के चले, तो ए ऑप्शन इसका सही, डी गलत है। ठीक है, सर्कुलर मोशन और पीरियोडिक मोशन है, बॉडी नहीं कर रही, बॉल नहीं कर रही है। ठीक है, अगर ये फील्ड सर्कुलर होती तो सर्कुलर मोशन हम लोग जरूर लगा सकते हैं। नेक्स्ट पे आते हैं, both clavicle and scapula constitutes the. अब देखिए जो क्लेविकल दिया गया है और जो स्कैपुला दिया गया है, ये कहाँ की हड्डी है, मेनली आपसे ये चीज पूछी गई है। तो क्लेविकल है और स्पैक्यूला है, तो ये शोल्डर बोन होती है। कहाँ की बोन होती है, कंधे की बोन है, शोल्डर बोन है। नेक्स्ट पे आते हैं, फोर्टी एट्थ में कहा गया the length of outstretched arms is called. तो देखिए जब हम लोग अपना हाथ सीधा करते हैं तो एक हाथ की जो लंबाई होती है, जब हाथ सीधा करते हैं तो हाथ की जो लंबाई होती है तो उसको क्या कहते हैं, ये पूछा गया यहाँ पर। फिंगर कहते हैं, बिल्कुल गलत है। क्यूबिट कहते हैं, नहीं, फैथोम कहते हैं। क्या कहते हैं, फैथोम कहते हैं। फोर्टी नाइन्थ में कहा गया separation of fibres of cotton from its seeds. तो देखिए जो कॉटन के फाइबर्स होते हैं जब उसको उसके सीड से बाहर निकाला जाता है तो इस प्रोसेस को क्या कहा जाता है, तो इसको कहते हैं गिनिंग। ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी में कहा गया fishes move about in water with the help of their dash. तो देखिए जो मूवमेंट होता है फिश का वो किसके थ्रू हो पाता है, तो विंग्स और टेल्स के थ्रू हो पाता है। ठीक है, विंग्स नहीं होती है, विंग्स मतलब तो इसके पर हो जाएंगे, पर नहीं होते, फिन्स होती हैं, फिन्स होती हैं और टेल्स होती हैं। तो यहाँ पर डी ऑप्शन सही है, सी गलत है। ठीक है, अब mirror is an example of mirror किसका एग्जाम्पल है, तो ट्रांसपेरेंट नहीं होता, ओपेक होता है। कैसा होता है, ओपेक होता है, इसमें से लाइट पास नहीं हो सकती। जैसे मान लीजिए मिरर है, ठीक है, जब आप इस पे लाइट पास कराते हैं तो लाइट उस पार नहीं जा पाती है, हमेशा रिफ्लेक्ट होके वापस आती है, इसका मतलब ये ओपेक ऑब्जेक्ट है। ठीक, नेक्स्ट पे आते हैं फिफ्टी सेकंड क्वेश्चन में कहा गया which of the following is a natural fibre. अब इसमें बोला गया नेचुरल फाइबर कौन सा होगा, तो सिल्क जो है क्या वो नेचुरल होगा? ठीक है, तो बिल्कुल ऑब्वियस सी बात है सिल्क नेचुरल है, नाइलॉन आर्टी मतलब मैन मेड है, रेयॉन भी मैन मेड है। ठीक है, नेचुरल लेकिन क्या है, सिल्क जो है। ठीक है, किससे बन पाता है सिल्क, किससे बनता है, तो सिल्क याद रखिएगा सिल्क वॉर्म जो होता है, ठीक है, सिल्क वॉर्म जो होता है ये सिल्क बनाता है। और जो कल्टीवेशन होता है सिल्क का, ये कैसे कहें हम लोग कि जो रियरिंग होती है सिल्क की, मतलब सिल्क वॉर्म की, उसको क्या कहते हैं, तो सेरीकल्चर कहते हैं। क्या कहते हैं, सेरीकल्चर कहते हैं।
Rearing of silk worm. The leaves of which of the plant folding up on being touched. तो देखिए आप लोग ने देखा होगा एक प्लांट ऐसा होता है जब उसको छुआ जाता है तो उसमें जो पत्तियां होती हैं बिल्कुल मुरझा जाती हैं, तो उसको छुई मुई कहते हैं। उसको इंग्लिश में कहा जाता है मा, माइमोसा प्लांट, ठीक है। माइमोसा को एक और नाम दिया गया है टच मी not plant, ठीक है। अक्सर लोगों के घरों में होता है ये, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर्थ में आते हैं। इसमें कहा गया the act of determining the size, capacity और quantity of object is called, ठीक है। तो मतलब वो जो एक्ट होता है जिससे हम लोग किसी का भी साइज, किसी की क्वांटिटी उसको डिटरमाइन कर सकते हैं, तो उसको कहते हैं मेजरमेंट। नेक्स्ट पे आते हैं, फिफ्टी फाइव में कहा गया the magnetic properties of magnet can be destroyed by. अब देखिए अगर मैग्नेट कोई है, हम चाहते हैं उसका मैग्नेटिज्म खत्म हो जाए, तो उसको अगर हैमरिंग कर दें, हीटिंग कर दें, ड्रॉपिंग कर दें, तो तीनों के तीनों केस से वो खत्म किया जा सकता है। नेक्स्ट पे आएंगे, question number six fifty six है। इसमें कहा गया how much percentage of water does a human body contains. तो ह्यूमन बॉडी में अगर देखा जाए कितना परसेंटेज वाटर होता है, तो सेवेंटी परसेंट जो है वो वाटर होता है। नेक्स्ट पे आते हैं, फिफ्टी सेवेंथ में कहा गया the chest bones are called. तो चेस्ट बोन्स को क्या कहा जाता है, क्वेश्चन में ये चीज पूछी गई है, तो चेस्ट बोन्स को कहते हैं रिब्स, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं, फिफ्टी एट्थ क्वेश्चन क्या रहा है, the property which forms the basis of sieving is. तो देखिए बेसिस ऑफ सीविंग जो है वो किसकी वजह से हो पाता है, मतलब अगर आप देखेंगे सीविंग मतलब क्या हुआ, आप लोग ने देखा होगा गेहूं में से जो घुन होते हैं वो निकाले जाते हैं, छोटे छोटे कंकड़ निकाले जाते हैं, तो आपने देखा होगा उसमें से एक ऐसी तरीके की चल चलनी होती है, ठीक है, जिसमें छोटे छोटे छेद होते हैं। जब उस पर गेहूं डालते हैं तो गेहूं तो ऊपर रह जाता है, बाकी जो गंदगी होती है उनके नीचे निकल जाती है। तो वो किस वजह से हो पा रहा है, डिफरेंस इन साइज, क्योंकि जो गेहूं का साइज है वो अलग है और जो गंदगी है उसका साइज अलग है। नेक्स्ट यही यही हम लोग कह सकते हैं कि उसका प्रिंसिपल होता है। फिफ्टी नाइन्थ में कहा गया the material present inside the bulb that glows on heating. तो क्या ग्लो करता है हीट करने पे, तो फिलामेंट जो होता है वो ग्लो करता है हीट करने पे बल्ब को, ठीक है। बल्ब मतलब जब उस पर करंट पास करते हैं तो फिलामेंट गर्म होता है और फिलामेंट जब गर्म होता है तो उसमें से लाइट प्रोड्यूस होती है। नेक्स्ट है, आखिरी क्वेश्चन है आज का, इसमें कहा गया which of the following is a non luminous object. अब देखिए ल्यूमिनस हो, एक तरीके का होता है ऑब्जेक्ट जिसको ल्यूमिनस कहते हैं और एक नॉन ल्यूमिनस होता है। ल्यूमिनस का होता है जिसकी खुद की लाइट होती है। कैसी लाइट होती है, तो इसके पास खुद की लाइट होगी, ठीक है, खुद की लाइट इसके पास होती है। जैसे आप अगर एग्जाम्पल देखें तो सन हो गया, ठीक है, स्टार्स हो गया, ठीक है, यहाँ तक कि बल्ब हो गया, ट्यूबलाइट हो गई, तो ये सबके सब क्या है, ल्यूमिनस है। और, और इनको छोड़ के बाकी सारी चीजें क्या है, नॉन ल्यूमिनस है। तो टॉर्च ल्यूमिनस है, सन ल्यूमिनस है, इलेक्ट्रिक लाइट भी ल्यूमिनस है, लेकिन चेयर जो है वो क्या है, नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट होगा, ठीक है। तो इस तरीके से सिक्सटी क्वेश्चंस का mcq का सेट था जो हम लोग ने डिस्कस किया। इसके अलावा और भी बहुत सारे एमसीक्यूज हैं जो पहले से ही आपको प्लेलिस्ट में लगा के दे दिए गए हैं, उसको आप लोग देख सकते हैं और अपने रिवीजन को अच्छे से कर सकते हैं। तो अभी के लिए फिलहाल हम लोग इतना ही रखेंगे, ठीक है। तो अभी के लिए इतना ही। Thank you very much, good bye, जय हिंद।